हेलो, जय हिंद, welcome. मैं vikash umrao एक बार फिर से आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी बच्चे वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। और जैसा कि आप लोगों ने कल देखा था प्राइम नंबर के बारे में, अभाज्य संख्याओं के बारे में, जिन बच्चों ने वो पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो भाई जरूर देख लें। सभी बच्चे ध्यान दें, कल एक प्राइम नंबर की आपको वीडियो दी गई थी जो वन आवर की थी। आप पहले वो वीडियो देख लें और इसके बाद आज की क्लास को ध्यान देंगे, ठीक है ना। पहले पुरानी वीडियो देखिए, फिर आज की क्लास को देखेंगे तो सारा कुछ मैटर आपको समझ में आ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार सभी बच्चे वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिख दें। चलिए भाई ध्यान दीजिए, आज एक जो टॉपिक है आज का, भाई सभी बच्चे भाई इस बात को नोटिस करिएगा। जो आज का टॉपिक है, तो जो हमने कल आपको बताया था, क्या बताया गया था भाई आप लोगों को? आप लोगों को बताया गया था प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या। और आज का इसी में एक और टॉपिक इंक्लूड कर रहे हैं, प्राइम फैक्टर। ये क्या है भाई आपका? प्राइम फैक्टर। ये ध्यान दीजिएगा, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करना। ये एक बहुत ही अच्छा सा टॉपिक है और बहुत ही आसान तरीके से आपको बताया जाएगा, ठीक है ना। चलिए भाई कुछ जानकारी के साथ क्लास को आगे बढ़ाते हैं। पहली जानकारी कि आपको डेली की पीडीएफ, डेली की क्लास से रिलेटेड अपडेट के लिए आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल jai ho institute को भाई ज्वाइन कर लेना है, ताकि रेगुलर की रेगुलर पीडीएफ और कह सकते हैं जो भी क्लास से रिलेटेड अपडेट है सारा कुछ आप तक पहुंचता रहे, आपको मिलता रहे। ओके, चलिए नेक्स्ट बात समझिए। ये आपका एक बहुत ही अच्छा एयरफोर्स यक्स और वाई के लिए pride air force x Y एक कंप्लीट बैच है। ये कहाँ पे मिलने वाला है? Unacademy प्लस कोर्स है, जो भी बच्चे परचेज करना चाहें। और जैसा कि आप ये चेहरा देख पा रहे हैं, मयंक चतुर्वेदी सर इस पर क्लास ले रहे हैं एक बहुत ही धमाकेदार अंदाज के साथ में। और आपको ध्यान देना है कुछ नए बैच के बारे में। एक तीन से बैच आपका स्टार्ट हो रहा है, Unacademy प्लस कोर्स है। आप अगर परचेज करना चाहें तो इसमें एक कोड यूज करिएगा, Mayank sir. Mayank sir code use करने पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। ध्यान देना, टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और फिर आप अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं भाई सभी बच्चे, ये भी ऑफर है आप लोगों के लिए, प्लस सब्सक्रिप्शन वालों के लिए भाई, NDA, air force, x Y और नेवी। ध्यान दीजिएगा, नेवी कहाँ जा रहा है भाई ये देखिएगा, नेवी। अब देखो 12 महीने का अगर आप कोर्स लेते हैं, 12 मंथ का कोर्स लेते हैं तो आपका दो महीने का अतिरिक्त मिलेगा भाई, ठीक है ना, यानी 12 दो चौदह महीने का हो जाएगा। और ये आपका क्या होगा, 24 महीने का अगर कोर्स परचेज कर रहे हैं तो आपको 4 मंथ का अतिरिक्त मिलेगा, यानी 24 प्लस 4 यानी 28 मंथ का हो जाएगा। तो भाई जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं तो कोर्स परचेज कर सकते हैं। और बाकी फ्री क्लास के लिए हमारे साथ बने रहिए। टोटली फ्री जो आपको क्लास मिल रही है आपके लिए एक मैथ का जो टॉपिक आज लेकर के आए हैं। तो भाई आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते जाएं और कमेंट बॉक्स में अपनी राय या जो भी अच्छा लगे आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं, आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा है भाई, सभी बच्चे ध्यान देंगे, आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा है जो कल की क्लास से रिलेटेड है। कल हमने आपको बताया था प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या, ठीक है ना। तो भाई जैसा कि हमने पहले बताया, जिन भी बच्चों ने कल की क्लास नहीं देखी है तो पहले वो क्लास देख लें, फिर हम इन टाइप के क्वेश्चन की बेहतरीन प्रैक्टिस करने वाले हैं। चलिए भाई ध्यान दीजिए, आपकी स्क्रीन में आपका पहला क्वेश्चन सभी बच्चे देख पा रहे हैं भाई, इस पहले क्वेश्चन को सभी बच्चे देख पा रहे हैं, क्या है, बोला है स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर, यानी सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है, बोलिए भाई। जैसा कि मालूम है आपको क्या बताया गया था, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है दो। कहां से स्टार्ट होता है भाई, दो से। वन जो है ये आपका नाइदर प्राइम नार कंपोजिट, यानी कह सकते हैं वन जो है ना आपका भाज्य होता है और ना ही क्या होता है भाई अभाज्य। ये बात हमने आपको नोट डाउन कराई थी भाई, क्लियर है। और आपको बताया था दो ये आपका सबसे छोटी, सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है, क्लियर है ना। और क्या बताया था कि जो दो है इसके लिए क्या है, इवन प्राइम नंबर भी है। क्या है, इवन प्राइम नंबर, जिसको हम कहेंगे सम अभाज्य संख्या, सम अभाज्य संख्या। अगर आपसे कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि इवन प्राइम नंबर बताएं तो आप राइट आंसर करेंगे टू। कितनी होती है इवन प्राइम नंबर, कितनी होती है, तो उस कंडीशन पे आप अपना आंसर करेंगे वन, ठीक है ना। तो भाई आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। क्या था, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर क्या है, तो आपका राइट आंसर आ जाएगा टू, ठीक है ना। अगर आपसे इसी में पूछ ले कि स्मॉलेस्ट, भाई देखना आपका इसी में पूछ लिया जाए, भाई आप लोग कमेंट करके बताएंगे स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या पूछ लेता है, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या है, तो भाई आप अपना आंसर क्या करेंगे। इसका मतलब यह हुआ कि सबसे छोटा क्या हुआ भाई, सबसे छोटा या छोटी भाज्य संख्या, क्या पूछे, सबसे छोटी भाज्य संख्या, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या होगा, तब आप अपना आंसर देंगे कितना भाई, तब आप लोग अपना आंसर करेंगे फोर। क्या होता है भाई, फोर, ये आपका स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर होता है। तो भाई ध्यान देना, ये चीजें आप तैयार रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, देखिए और थोड़ा सा टाइम देकर इसे हल करने का प्रयास कीजिए, लगाने का प्रयास कीजिए। और जो जो बच्चे हमें ज्वाइन करते जाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते जाएं। एक धमाकेदार अंदाज में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। देखिए क्या है, आपको एक बहुत अच्छी बात है हमने आपको बताई हुई थी ना भाई, क्या पुराना वीडियो देखना बहुत जरूरी है भाई। इसके पहले जो कल का एक वीडियो था प्राइम नंबर से रिलेटेड, वो जरूरी है, तब इन टाइप के क्वेश्चन आप विदाउट पेन टाइप का कर सकते हो। देखिए क्या है क्वेश्चन है आपका, how many prime numbers are there between 40 and 50, यानी 40 तथा 50 के मध्य में कितनी अभाज्य संख्या है। बोलिए भाई कितनी है, आपको ध्यान देना है। एक हमने बहुत प्यारा सा नंबर बताया था, क्या बताया था भाई, four four two two three two two three two one, ये हमने एक नंबर बताया था, याद है आपको। ये प्राइम नंबर के बारे में आपको जानकारी देता है, और कहां तक, वन टू हंड्रेड, ये कहां तक के प्राइम नंबर के बारे में जानकारी देता है, एक से सौ तक के प्राइम नंबर के बारे में जानकारी देता है। तो आपको ध्यान देना है ये 40 और 50 के मध्य, तो भाई 40 आगे क्या रहेगा, 41, और आगे क्या होगा, 42। कल ऐसे हमने बताया भी था कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनता है, तो भाई आपको ध्यान देना ये कौन सी लाइन रहेगी। आपको मालूम है ये पहली लाइन आपकी क्या होती है, 1 से 10, दूसरी 11 से 20, फिर ये आपका 21 से 30 और फिर 31 से 40 और ये आपका होगा 41 से 50 के बीच में, ठीक है ना। आपको ये 41 से 50 के बीच में कितना मिला, 3, तो आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा, 3 हो जाएगा। 3 हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है ना भाई। अब एक बात और समझिएगा, जिनको इस टाइप की बात नहीं आ रही है, कुछ बच्चे सोच रहे हैं ये नंबर कहां से आ गया अचानक से, तो जो बेसिक क्लास थी वहां पे हमने नंबर आपको निकाल के दिखाया था, आपके सामने ही बना के बताया हुआ था, ठीक है ना। चलिए भाई ध्यान दीजिएगा, जैसे यहाँ पे आप अदर वे पे कैसे देख सकते थे, आपको ध्यान देना पड़ता, क्या ध्यान देना पड़ता कि भाई 40 और 50 का मध्य देखना है, तो आपका एक 41 होगा, ठीक है ना, आपका 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 और आपका 49, यही नंबर होंगे भाई आपके। अगर ये नंबर होंगे तो आपको प्राइम सर्च करना है, तो भाई आपका इवन नंबर तो प्राइम नंबर होगा नहीं, वो कब होता है, सिर्फ 2 पे होता है। क्लियर है। अब आपने देखा ये 45 5 से डिवाइड है, आपका 49 7 से डिवाइड है, तो आपके जो प्राइम नंबर आपको मिलने वाले हैं 41, 43 और 47, ये आपके 3 प्राइम नंबर मिलने वाले हैं। तो आपको भाई ध्यान देना इस टाइप के क्वेश्चन को, उम्मीद करते हैं आप ये बात अच्छे से समझ पा रहे होंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में है, सभी बच्चे देख लें और बताएं क्या, how many prime number are less than 50, यानी 50 से कम कितनी अभाज्य संख्याएं हैं। क्या बताना है भाई, 50 से कम अभाज्य संख्याएं कितनी हैं, और आपके ऑप्शन है 13, 14, 15 और 15, यानी 13, 14, 15, 16। बोलिए क्या लगा दें आंसर, दीजिए आंसर भाई आप लोग। तो भाई आपको मालूम है कल की क्लास में हमने आपको बताया था, देखो बार बार हम कल की क्लास बोल रहे हैं, उसका रीजन है क्योंकि हम कल बेसिक चीजें आपको पढ़ा चुके हैं, उसी से रिलेटेड है। तो जिन बच्चों ने वो क्लास पढ़ी है वो बच्चे डायरेक्ट इसका आंसर करेंगे। 50 से जो छोटी प्राइम नंबर है वो कितनी है भाई, 15, कितनी है, 15 है। हमने आपको बताया था कि एक से आपका 100 तक में, एक से 100 तक में कितना होता है प्राइम नंबर, 25 प्राइम नंबर होते हैं। और एक से अगर आपसे कोई 50 तक के प्राइम नंबर पूछेगा तो आपके कितने होते हैं भैया, ये 15 होते हैं। और अगर कोई आपसे पूछे 51 टू 100, यानी 51 से 100 तक के प्राइम नंबर आपसे कोई पूछे तो ये आपके 10 होते हैं। ये सारा कुछ हमने आपको लिखाया हुआ था, बताया हुआ था। क्लियर है भाई?
बताते जाएं भाई। और जो हमें नए बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं वो बच्चे वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर भी करते जाएं ताकि वो भी इस क्लास का मजा ले सके हमारे साथ में, ठीक है ना। चलिए भाई ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका ये थोड़ा सा ध्यान देना, ये क्वेश्चन आपका है क्या, क्या पूछा जा रहा है भाई, which of the following is a pair of co prime number. Co prime number को हम कहते हैं सह अभाज्य संख्या। ये बात क्या आपको मालूम है भाई, निम्न में से कौन सा युग्म, कौन सा पेयर क्या दिखाता है, सह अभाज्य संख्याओं का युग्म है, को प्राइम नंबर का युग्म है। तो भाई पहले तो आप लोगों को पता होना चाहिए को प्राइम नंबर क्या होता है। क्या पता होना चाहिए भाई, को प्राइम नंबर। आइए जान लेते हैं को प्राइम नंबर होता क्या है। सभी बच्चे ध्यान देंगे, आपको बता देते हैं ये को प्राइम नंबर क्या होता है। सह अभाज्य संख्या, सह अभाज्य संख्या, ध्यान दीजिएगा आप लोग, समझिए भाई आप लोग क्या ध्यान देना है। सह अभाज्य संख्या, सह का मतलब कोई ना कोई नंबर साथ में होगा, पेयर में होगा, क्लियर है। तो आपको ध्यान देना, आप उन पेयर वाले नंबर में आपको एक चीज सर्च करनी पड़ेगी, वो है एचसीएफ। क्या सर्च करेंगे, एचसीएफ। जिन भी पेयर का एचसीएफ मासा आपका वन होगा, क्या होगा, मासा वन होगा। अगर मासा वन हो जाए, एचसीएफ महत्तम समापवर्त या हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ये आपका वन हो जाए तो आपका वो क्या बनाएगा, को प्राइम नंबर का पेयर बना देगा। आपका एग्जाम्पल फिट कर देते हैं आपके लिए, टू थ्री आप देख पा रहे हैं, फोर फाइव, कुछ भी इस टाइप के नंबर आप ले लो, fourteen fifteen twenty one twenty five, आप कुछ भी इस टाइप का पेयर ले लो। आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे इनका एचसीएफ क्या होगा, मासा क्या होगा, वन हो जाएगा। तो इन टाइप के नंबर आपके क्या कहलाएंगे, को प्राइम नंबर। तो बताएंगे भाई आप यहाँ पे कौन सा पेयर, कौन सा युग्म, अब तो आप बना सकते हैं, बता सकते हैं। चलिए भाई ध्यान देना है, यहाँ पे एचसीएफ वन के लिए हमें जाना है। यहाँ पे आपने देखा कॉमन बहुत सारा है, बहुत सारा नहीं चाहिए हमें, कोई कॉमन ही नहीं चाहिए। जब कोई कॉमन नहीं होगा उन्हीं में तो आपका वन कॉमन होता है। तो भाई यहाँ पे आप कॉमन देख पा रहे हैं कितना होता है, एट कॉमन है, यानी इनका एचसीएफ क्या होगा, एट होगा। आप समझ रहे हैं ना भाई, ये बात गलत है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अगर हम देखेंगे थर्टीन कॉमन है, यहाँ पे एचसीएफ क्या निकल, अच्छा यहाँ पे सीधा सीधा एचसीएफ आपका क्या मिल जाएगा, फोर्टीन, फोर्टी वन, सॉरी क्या है, फोर्टी वन मिल जाएगा, क्योंकि आपका फोर्टी वन इस फाइव थ्री थ्री को डिवाइड कर देगा।
बिल्कुल डिवाइड कर देगा। कितनी बार भाई, हम कह सकते हैं 41 मल्टीप्लाई क्या होता है 13, 13 वन, वन जा 13 और 13 फोर जा 52 और 1 प्लस होके आपका 533 बनाएगा ना। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बी वाला, इसमें भी आपका एच सी एफ अगर आप ढूंढेंगे तो इनका एच सी एफ क्या है 17, डिवाइड करेगा कितना 7 टाइम, तो भाई आपका एच सी एफ क्या निकल गया 17 निकल जाएगा और ये डी करेक्ट हो जाएगा। जब तीन ऑप्शन में आप एच सी एफ किसी में 8 दिख रहा है, किसी में आपका 17 दिख रहा है, किसी में आपका 41 दिख रहा है, तो भाई डी तो राइट बनेगा ही बनेगा, क्योंकि जब तीन हमने क्या देख लिए, तीन में कॉमन चीजें देख ली, तो आपका चौथा ऑप्शन आपका आंसर ही तो बनने वाला है भाई। और आप चेक भी कर सकते हैं, जब यहाँ पे आप कॉमन सर्च करोगे तो यहाँ पे कॉमन कुछ ना मिलेगा भाई, एक 16 है एक 25 से कॉमन क्या मिला। जब कॉमन कुछ नहीं मिला तो इनका एच सी एफ क्या बनेगा, इनका एच सी एफ क्या बनेगा भैया, 1 बन जाएगा। तो आपका राइट आंसर डी है। देख लेना, इसको समझ लो और बड़े प्यार से ऐसे क्वेश्चन को लगा सकते हो, बना सकते हो। बोलिए भाई कैसा लग रहा है क्लास में, कमेंट करके जरूर बताते रहिए, ठीक है ना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे हम लोग। ध्यान दीजिएगा, एक न्यू क्वेश्चन, एक नया क्वेश्चन आपका है, तैयार करिए भाई। क्या है नया क्वेश्चन आपका, prime number nearest to 500 is, यानी 500 के निकटतम अभाज्य नंबर बताना है, 500 के नियर बाई निकटतम प्राइम नंबर बताना है भाई। बताएंगे आप लोग, बताना चाहेंगे भाई? ध्यान दीजिएगा, 500 के नियर बाई, 500 के नियर बाई हम देख पा रहे हैं एक फोर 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 नाइन नाइन और एक 501। हम इन पे मौका देंगे, इन दोनों को मौका देंगे कि भाई यहाँ पे हमें क्या देखना है। आपको याद होगा हमने लास्ट टाइम कल की क्लास में चलते चलते एक बहुत अच्छा सा कॉन्सेप्ट बताया था, एक बहुत अच्छा सा हमने क्या बताया था, six N plus minus one. ये क्या है डिटेल से जानने के लिए वो पुरानी क्लास जरूर देख लेना आप लोग, कल वाली। क्या बताया था भैया, हमने बताया था सिक्स एन और हमने कहा था प्लस माइनस वन, ठीक है ना। अब इसका क्या चक्कर है भाई, बोलो भाई इसका क्या चक्कर है, कुछ लोग सोच रहे होंगे। तो इसका ये मतलब होता है क्या कि अगर हमने कोई नंबर आपके सामने रखा है, ठीक है ना, या जो भी प्राइम नंबर बनता है वो इसी से बनता है, वो इसी बात से बनता है, सिर्फ किन पे, 2 और 3 पे ये बात लागू नहीं होती है। ये बात 2 और 3 प्राइम नंबर पे लागू नहीं होती है, अदर सब में लागू होती है। ये बात हमने आपको बताया हुआ था, क्लियर है। तो आपका बेस्ट पॉइंट यहां से ये बन सकता था, क्या बन सकता है कि आप अगर इस नंबर के साथ में प्लस वन करके देख लो, या फिर माइनस वन करके देख लो भाई, ध्यान देना, आप इस नंबर के साथ प्लस वन माइनस वन करके ऐसे आप देख रहे होते हो तो यहाँ से एक बहुत अच्छी बहुत प्यारी सी बात निकल के सामने आती है, ठीक है ना। इन्हीं दोनों पे जब आपने इस नंबर पे प्लस वन किया तो ये नंबर बन जाएगा 500, या इस नंबर पे माइनस वन किया तो ये बन जाएगा 498। क्या बन जाएगा? 498। क्लियर है? आप ये बताइए क्या ये नंबर सिक्स से डिवाइड है, क्योंकि यहाँ पे लगा हुआ है सिक्स एन, क्या लगा है? सिक्स एन लगा है, तो भाई ये सिक्स से डिवाइड नहीं है। यहाँ पे हमने देखा इवन नंबर है, सिक्स से डिवाइड होने का रूल क्या है? टू और थ्री दोनों से डिवाइड होना चाहिए। क्लियर है? इवन नंबर लगा हुआ है, थ्री का रूल क्या होता है? अंकों का जो डिजिट आप देख पा रहे हैं उनका सम, उनका योगफल तीन से डिवाइड होगा। अब तीन से ये होता है आठ चार बारह, ये भी होता है, बोले तो यही आपका राइट आंसर बन सकता है। लेकिन इस बात को भी मौका दो, जब इस पर मौका देंगे तो ये आपका प्लस होके 502 बनाएगा और माइनस होके 500 बनाएगा, ना ये छः से डिवाइड होगा ना ये छः से डिवाइड होगा। तो भाई आपका राइट आंसर क्या बन जाएगा? 499। क्लियर है? ये बात बनेगी। तो भाई ध्यान देना, ये थोड़ा सा प्रैक्टिस है आपके लिए और हम पुराना कुछ बताते भी जा रहे हैं ताकि आपको याद आ जाए। फिर भी हम चाहेंगे जिन बच्चों ने कल की क्लास नहीं देखी वो क्लास जरूर देख ले, ठीक है ना, क्योंकि हमने बहुत बेसिक और बहुत आराम आराम से चीजों को बताया हुआ है। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए भाई ध्यान देना, बड़ा प्यारा सा, बड़ा अच्छा सा, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन देखो एसएससी जीडी पे आपका पूछा गया है, राइफलमैन जीडी पे ये आपका परीक्षा भी दिखा रहा है कब पूछा गया है, ठीक है ना। तो आपका जो ये क्लास है, ठीक है ना, एसएससी जीडी पर्पज पे, यूपी पुलिस पर्पज पे, लेखपाल पर्पज पे, और मेन जो आपका ये डिफेंस का चैनल है तो ये आपका वाई ग्रुप पर्पज पे आपकी एक क्लास दी जा रही है। तो भाई ध्यान दीजिए, ये आप इन सभी एग्जाम के पर्पज पे आप काम कर सकते हो, ठीक है ना। तो भाई देखिए क्या है क्वेश्चन, बनाते हैं उन सभी प्राइम नंबर का जो 17 से क्या है, बड़ी नहीं है, बड़ी नहीं है, योगफल क्या होगा। तो भाई आपका मतलब ये हुआ कि 17 के पहले जितने भी प्राइम नंबर होंगे, 17 के पहले जितने भी प्राइम नंबर होंगे उनको, उनका हमें क्या बताना है, सम बताना है, योग बताना है। बताइए भाई, बताइए भाई, आप में से बहुत सारे बच्चे लगा रहे होंगे क्या हमने स्टार्टिंग से लिखना है, सबसे छोटा क्या होता है 2, फिर आगे क्या होगा 3, फिर क्या होगा 5, फिर क्या होगा 7, फिर क्या होगा भैया 11, और फिर क्या होगा आपका 13। अब आगे मत जाइएगा भाई, आगे डेंजर हो जाएगा भाई, खतरा हो जाएगा। रीजन क्या है, 14, 15, 15, ये तो होंगे नहीं, आगे 17 हो जाएगा ना। तो आपको ध्यान देना 17 के पहले पहले तक की बात बतानी है, तो आपको इन नंबर को योग करके आप अपना आंसर दे सकते हैं, ठीक है ना। चलो इन नंबर को हम जोड़ लेते हैं, ये डायरेक्ट ही जोड़ लिया जाए भाई, क्यों? ये 2 3 होता है 5 5 10 7 17, 17 और 11 कितना हो गया भैया, 17 और 11 होता है कितना, 28, 28 और 13, 8 3 कितना होता है 31, 10 41, आपका 41 करेक्ट आंसर है। आपका क्या हो जाएगा भैया, 41 हमारा करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है। बताइए भाई, हो गया कंप्लीट बात, आप समझ पा रहे हैं? सभी बच्चे ध्यान देते जाइए, ठीक है ना। चलिए भाई बढ़ते हैं आगे। अब आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने फिर से एक नया क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ा। सभी बच्चों को दिख पा रहा है भाई ये क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। दिखा क्या है आपका क्वेश्चन? ये बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है। 110 तथा 120 के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं, कितने प्राइम नंबर हैं? क्या 110 एंड 120 के बिटवीन कितने प्राइम नंबर हैं? आपका ये क्वेश्चन बनाना है, बताना है। बताइए भाई, आपको मौका दिया, चलिए बताइए, आपके लिए मौका है, टाइम दे रहे हैं आपको, बताइए, बनाइए, दिखाइए, जल्दी कीजिए भाई आप लोग। तो भाई बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आ रहा है, तरह तरह के आंसर निकलेंगे और आपके ऑप्शन आपकी स्क्रीन में है क्या, 0, 1, 2 एंड 3। हल कीजिए भाई। चलिए भाई ध्यान देना, आपको पता है प्राइम नंबर क्या होता है, ठीक है, उसी आधार पे हम बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको बिल्कुल बेसिक से करके दिखाते हैं, आपको ध्यान देना है। 1 1 1, 1 1 2, 1 1 3, 1 1 5, 1 1 6, 1 1 7, 1 1 8, 1 1 9, यानी हम कह सकते हैं ये वो नंबर लिख रहे हैं जो बिटवीन होंगे किसके, 110 एंड 120 के बिटवीन नंबर आपको दिखाई दिखाए जा रहे हैं। तो भाई आप ये देखिए कि भाई 111, 112, 113, अच्छा 114 रह गया भाई, उसको भी ले लो, उसको कहे छोड़ देते हैं। 114, ठीक है ना, ये लिख दिया हमने। 115, 116, 117, 118, 119। अब आपको ध्यान देना ये सबके सब तो प्राइम नंबर होंगे नहीं, ठीक है ना। आपको इवन नंबर तो टोटली हटा ही देना है, अल्टरनेट पे इवन नंबर चलते हैं, यानी 112, 114, 116, 118, इनके बारे में तो आप सोचो ही नहीं, ठीक है ना। इनके बारे में मत सोचो कि ये प्राइम बनेगा, सिर्फ इवन नंबर 2 आपका प्राइम होता है और कोई भी इवन नंबर प्राइम नहीं होता है, ठीक है ना। अब और नंबर देख लो, जो डिवाइड हो रहे हैं वो नंबर को हटाना है भाई, ठीक है ना।
ये आपका फिफ्टी, वन हंड्रेड फिफ्टीन, कम से कम पाँच से तो डिवाइड कर ही सकते हैं। और अगर टेबल जिन बच्चों को आता है, पहाड़ा जिन बच्चों को आता है, वो फास्ट काम कर सकते हैं। जैसे ये आपका एक सौ उन्नीस सत्रह के पहाड़े में आता है, ठीक है ना। आपका ये तेरह के पहाड़े में एक सौ सत्रह आता है भाई, क्यों? और एक सौ ग्यारह आपका किससे डिवाइड हो जाएगा? थ्री से डिवाइड हो जाएगा। किससे डिवाइड हो जाएगा? थ्री से डिवाइड। आपने देखा सारे नंबर आपने कट कर दिए, अभी एक बच रहा है क्या? वन वन थ्री, एक सौ तेरह बच रहा है। क्या ये एक सौ तेरह किसी नंबर से डिवाइडेड है? बोलिए भाई, क्या ये एक सौ तेरह आपका किसी भी नंबर से डिवाइडेड है? ट्राई कीजिए। हमने कल आपको पहचानने का तरीका भी बताया था। बोलिए भाई, आपको हमने प्राइम नंबर को पहचानने का तरीका भी बताया हुआ था कल की क्लास में, जो हमने बहुत ही बेसिक और बड़े आराम से क्लास ली हुई थी, ठीक है ना भाई। तो चलिए भाई ध्यान देना, एक सौ तेरह यही आपका इकलौता यहाँ पे प्राइम नंबर निकलेगा, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वन। इसका राइट आंसर क्या होगा? वन। हमें पता है आप में से बहुत सारे बच्चों ने निकाला होगा थ्री, ज्यादातर बच्चे तीन निकालते हैं, ठीक है ना। उनमें कुछ बच्चे थोड़ा सा दिमाग चला के दो निकालते हैं, ठीक है ना, और बहुत कम बच्चे आंसर निकालते हैं वन। हमें ये बात अच्छे से पता है क्योंकि ऑफलाइन बैच के दौरान जब हम इस टाइप के क्वेश्चन को बताते हैं, पढ़ाते हैं, तो वो बच्चे जब पूछते हैं तो मोस्टली आंसर देते हैं भैया तीन, ठीक है ना, और उन्हीं में कुछ थोड़ा सा दिमाग चलाते हैं अपना, उनका आंसर आता है दो। और फिर जो बहुत ही अच्छे बच्चे होते हैं, जो पूरी तरीके एक एक बात को ध्यान देते हैं, उनका आंसर राइट निकल के आता है वन। क्लियर है? चलिए भाई, इतना सबका क्लियर हो गया? बोलिए भाई। चलिए, ये हमने आज जैसा आपने देखा होगा स्टार्टिंग में ही हमने बताया था प्राइम नंबर जो हमने आपका बेसिक क्लास कर ली थी उससे रिलेटेड प्रैक्टिस कराना है। तो ये हमने आपको काफ़ी प्रैक्टिस करा दी, काफ़ी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करा दी, आगे चल के और भी देख लेंगे, ठीक है ना। अब इसी में एक टॉपिक हमें और ध्यान देना है, इसी में एक टॉपिक हमें और ध्यान देना है, और वो टॉपिक आपका क्या है? Prime factor. बहुत सारे बच्चे जो न्यू हैं वो बच्चे प्राइम फैक्टर को शायद ना जानते हो। वैसे अभाज्य गुणनखंडों की संख्या पूरा जीरो लेवल पे आपको बताने जा रहे हैं, पूरा जीरो लेवल पे आपको ये टॉपिक समझाने जा रहे हैं। आइए समझते हैं, ठीक है ना। और सभी बच्चे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते जाएं, हमें ज्वाइन करते जाएं। ओके, चलिए ध्यान दीजिएगा, जैसा कि आपको बताया। अच्छा, एक क्वेश्चन आपका भी और है, इसको भी कर लेते हैं, ठीक है ना। चलो इसको भी कर दो, अब तो आ रहे हैं ना आपको भाई। एक क्वेश्चन और है, इसको भी हम हटाते हैं, अच्छे से करते हैं। चलिए कीजिए, आंसर दीजिए भाई।
क्या है क्वेश्चन, पढ़िए भाई आप लोग। क्वेश्चन है 18 एंड 32 के बिटवीन सभी प्राइम नंबर का सम बताना है, योग बताना है। भैया इसमें क्या है, क्यों भाई इसमें क्या है, कोई शॉर्टकट तरीका नहीं होता है भाई आपका इनके योग निकालने का। पहले तो आप 18 और सबसे पहला काम क्या करेंगे, इस 18 और 32 के बीच आप प्राइम नंबर सर्च कर लो, इनके बीच आप प्राइम नंबर सर्च कर लो। और जब आप इनके बीच प्राइम नंबर सर्च करते हो तो आपको मिलता क्या है भाई, 18 के बाद आप देखते हैं 19, ध्यान देना, इसके बाद क्या मिलेगा 23, हमने सब लिखवाया था भाई कल की क्लास में, 29, 31, क्लियर है, बस यही तो होंगे भाई। आपने देखा 18 और 32 के बिटवीन देखना है, तो भैया 18 के बाद क्या होगा 19, फिर 23, 29 और 31, बस इतना ही रहेगा। इन सबको प्लस कर दो, इन सबको जोड़ेंगे तो हम जोड़ेंगे कैसे, डायरेक्ट ही जोड़ के दिखाते हैं भाई। आपका 9 और ये 1 कितना 10, और ये आपका कितना 12, यानी 22। 22 में यूनिट डिजिट आपका बन गया 2, आपका राइट आंसर 102 आएगा, ठीक है ना। ये हम सीधा प्लस करके दिखा देते हैं भाई। ये आपका क्या आया 22, 22 का 2 आपका कैरी आपका 2 बचा। आप ध्यान देंगे यहाँ 1 और ये 2 3, 3 2 आपका कितना 5, 5 3 आपका कितना 8, 8 प्लस 2 आपका 10, आपका राइट आंसर आएगा 102, यानी 102 आपका राइट और करेक्ट आंसर। बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन आपके एग्जाम से रिलेटेड बताए जा रहे हैं भैया। ओके, चलिए अब उस नई बात पे आते हैं, उस नई बात पे आते हैं। वो कौन सी नई बात है, आपको ध्यान देना है भाई, ठीक है ना। चलिए देखिए, हेडिंग बना लो भाई, आप लोग हेडिंग बनाओ भाई, प्राइम फैक्टर। सभी बच्चे हेडिंग बना लें, प्राइम फैक्टर, जिसको हम कहेंगे अभाज्य गुणनखंड। क्या बोलेंगे भाई, अभाज्य गुणनखंड। एक बात और आपको बताया था, एक नाम और होता है, एक नाम और होता है, अभाज्य को एक नाम से और जानते हैं, उस नाम को भी लिखना चाहें लिख सकते हैं। क्या होता है, रूढ़। क्या होता है, रूढ़ गुणनखंड, ठीक है ना। तो पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि भाई अभाज्य नंबर, प्राइम नंबर, प्राइम संख्या क्या होता है। ये बात सभी बच्चों को मालूम है। अगर स्टार्टिंग से हम प्राइम नंबर की बात करें, अगर स्टार्टिंग से हम प्राइम नंबर की बात करें तो बच्चा बच्चा जानता है इस बात को। क्या, 2 3 5 7 और ये आपका 11, ये क्या बनेगा भाई, इलेवन, ये आपका थर्टीन, आपका ये सेवनटीन, ये आपका नाइनटीन, क्लियर है। और ऐसे आप आगे बढ़ते जाएंगे और आपको इस टाइप से प्राइम नंबर मिलते जाएंगे। क्यों भाई, यही बात है ना, ये बात प्रत्येक बच्चे को मालूम है, ठीक है ना। अब यहीं से हमारे क्वेश्चन कैसे बनते हैं आप लोगों को भाई ध्यान देना है, ठीक है ना। चलिए बिल्कुल स्टार्टिंग से बता रहे हैं भाई, बिल्कुल स्टार्टिंग से बेसिक से ये चीज़ें आपको बताई जा रही हैं, बस आप हमारे साथ बने रहिए और चीज़ों को समझते रहिए। ओके, चलिए भाई देखिए क्या है, आगे बढ़ के बता देते हैं आपको। पहला क्वेश्चन समझाते हैं, बहुत बेसिक बताएंगे भाई, बहुत छोटी तरीके बताएंगे। क्या, जैसे आपसे पूछ लिया जाए ट्वेंटी के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए, ट्वेंटी के अभाज्य गुणनखंडों गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। बताइए भाई आप लोग, जिन भी बच्चों को मालूम है आप आंसर कर सकते हैं। चलिए भाई, अभाज्य गुणनखंड जिसको हम कहेंगे प्राइम फैक्टर, बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन दिया है, ठीक है ना, बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए रखा है। ट्वेंटी, बीस के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। चलिए भाई ध्यान दीजिए, आपको ये मालूम है ना अभाज्य नंबर क्या होता है, और बिल्कुल स्टार्टिंग से देखेंगे अभाज्य नंबर के बारे में। आप देखो, आपका कभी भी ऐसी बात आए तो आप ट्वेंटी उठाइए और इस ट्वेंटी का फैक्टर बनाइए। क्या बनाएंगे? ट्वेंटी का फैक्टर। आप पहले टू से डिवाइड करेंगे टेन, फिर आप टू से डिवाइड करेंगे आपका क्या आएगा फाइव, और फिर आप फाइव से डिवाइड करेंगे आपका ये वन। अब आपको ये ध्यान देना है कि जब इस टाइप से आप फैक्टर बनाते हैं, गुणनखंड लेना सबको आता है, उसी टाइप से आपको बात बताई जा रही है। तो, तो कितने फैक्टर बने भाई, ये आपका एक, ये आपका दो, ये आपका तीन। तो इसका राइट आंसर जो आपका निकल के आएगा भाई ध्यान देना, आंसर बन गया थ्री। कितना आसान था, कितना आसान था ये पॉइंट, ये टॉपिक जो आपको फिलहाल लेके चल रहे हैं प्राइम फैक्टर वाला। क्लियर है ना भाई, ये बात सबको मालूम हो गई ना। चलिए एक और प्रैक्टिस कर लेते हैं, इसी में थोड़ा सा बड़ा करके एक प्रैक्टिस करा देते हैं भाई। ध्यान देना, ये 45 लिख दिया हमने, क्या लिख दिया भाई 45, 45 में अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बता दो। 45 के अभाज्य गुणनखंडों की आप संख्या बता दो। तो आपने तुरंत दिमाग लगाया भाई, आप में से बहुत सारे होशियार टाइप के बच्चे हैं, उन्होंने कहा कि भाई 45 का देखना है, चलो हम दिखाते हैं करके, क्या 3 से डिवाइड करेंगे 15 टाइम, या आप 3 से डिवाइड करेंगे 5 टाइम, और ये 5 से डिवाइड करेंगे, कुछ इस टाइप से देखा और फिर से आपने आंसर कर दिया भैया 3। इसके भी कितने निकल के आ गए, तीन निकल के आ गए, इसका भी थ्री निकल के आ गया, ठीक है ना। इस टाइप से हम बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, बना सकते हैं। अब जैसे हम यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका दे देते हैं 120, क्या दे दें, थोड़ा सा बड़ा नंबर ले लेते हैं, और ये बड़ा नंबर हम आपके लिए क्या रख रहे हैं भाई, ध्यान दीजिएगा, 120 यानी 120 के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करो, ठीक है ना भाई। चलिए इसको बना लेते हैं। अब आपने फिर से देखो, आपको मेथड तो मालूम चल चुका है, क्लियर है, सभी बच्चे को मेथड मालूम चल चुका है अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए। तो भाई आप लोग ध्यान दीजिएगा, सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं भाई, देखिए किस टाइप से आंसर कर रहे हैं भाई। उन्होंने देखा 120, इसका फैक्टर बनाएंगे, दो से डिवाइड करेंगे, अगेन दो से डिवाइड करेंगे, फिर फिर से दो से डिवाइड करेंगे। भाई ध्यान देना, ये तब तक डिवाइड करना होता है जब तक ये क्या है, डिवाइड होता रहे, क्लियर है। ये 15 टाइम। अब आप 3 से डिवाइड करने वाले हैं, क्यों भाई, अब आप 5 से डिवाइड करने वाले हैं। तो इस टाइप से आपने देखा 1 2 3 4 5, आपका यहाँ पे राइट आंसर क्या आने वाला है, 5। 5 हमारा राइट आंसर हो गया भाई। क्यों भाई, अच्छा लग रहा है, समझ में आ रही बातें, बोलिए भाई, हो पाएगा ये सब आप लोगों से? चलिए भाई और आगे बढ़ते हैं, एक और आपसे पूछ लेते हैं, एक आपसे और पूछ लेते हैं। ये आपका 720 लिख दिया भैया, क्या लिख दिया, ये आपका 720। चलिए इसको बना के दिखाओ, 720 के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखो हम धीरे धीरे एक बड़े नंबर की तरफ आगे बढ़ते जा रहे हैं भाई, ठीक है ना। चलिए आंसर कीजिए आप लोग, कीजिए भाई आंसर, सभी बच्चे आंसर करें। चलिए ध्यान देना, आपको 720 के फैक्टर दिखाने हैं, क्लियर है। दो का भाग करेंगे, हाफ करते जाइए भाई, दो का भाग करना मतलब किसी नंबर को हाफ करना, आधा करना। अगेन अब क्या करेंगे, 3 से डिवाइड कर देंगे, फिर से 3 से डिवाइड करेंगे और या 5 से डिवाइड करेंगे। ये तब तक आप काम करते हैं जब तक ये 1 नहीं बन जाता, एक नहीं हो जाता। और इस टाइप से आपने देखा ये 1 2 3 4 5 6 7, तो आपका राइट आंसर क्या आया भाई, 7। आपका राइट आंसर क्या आ गया भाई, 7 आ गया, 7 आ गया। क्या ये बात आपको समझ आ रही है? बोलिए भाई, क्या ये प्यारी सी बात जो आपको बताई गई प्रत्येक बच्चे को समझ में आ रही है भाई? ठीक है ना, सभी को आना चाहिए, वन बाय वन, एक एक बच्चे को, किसी बच्चे में कमी नहीं रहनी चाहिए, हर एक बच्चे को ये बात हमारी समझ आ जानी चाहिए। ओके, चलिए भाई ध्यान दीजिएगा, आगे बढ़ते हैं। एक और प्यारी सी बात आपके लिए, ठीक है ना। चलिए यहां पे हम ले लेते हैं 1000, 1000 के प्राइम फैक्टर बताने हैं कितने हैं, ठीक है ना। कीजिए भाई आप लोग आंसर, समय देते हैं आपको, कीजिए सभी बच्चे आंसर जरूर करें। देखो हम अपने टारगेट की ओर बढ़ते जा रहे हैं, एक छोटे से क्वेश्चन से लेकर के हम आपको टारगेट एक बड़ा फिट करके बताते हुए आगे बढ़ते जा रहे हैं भाई। ओके चलिए भाई स्टार्ट कीजिए भैया। 1000 के प्राइम फैक्टर बताने हैं। आप सभी बच्चे के माइंड में ये बात सेट हो चुकी है, कौन सी बात? आपने लिया 1000 और इसके फैक्टर बनाना स्टार्ट किया, ठीक है ना। 2 से डिवाइड करेंगे 500, फिर 2 से डिवाइड करेंगे 250 और फिर से 2 से डिवाइड करेंगे तो आपका 125। अब आप किससे डिवाइड करेंगे? 5 से 25, फिर आप 5 से डिवाइड करेंगे 5 और फिर आप 5 से डिवाइड करेंगे 1। जैसे 1 बना इनको काउंट करेंगे भाई 1 2 3 4 5 6, तो आपका राइट आंसर क्या निकल के आया भैया? 6 आपका करेक्ट आंसर आ गया। 6 आपका क्या आया? करेक्ट आंसर आया। चलिए अब कुछ डाटा कुछ जानकारी आपको अलग टाइप की बता दी जाए, ठीक है ना। अब ये कौन सी अलग टाइप की बात है, कौन सी अलग सी जानकारी है, जरा इसके बारे में ध्यान देते हैं, ठीक है ना। अगर हम आपसे ये कहें, ध्यान देना थोड़ा अलग ढंग की बात है, 2 की पावर 5 मल्टीप्लाई 3 की पावर 8 मल्टीप्लाई 5 की पावर 7 के सभी अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। ये आपका हमने क्वेश्चन और बना दिया भाई आपके लिए। अब आपको ध्यान क्या देना पड़ता है यहाँ पे, प्राइम नंबर आप सभी बच्चे जानते हैं, तो आपको ये ध्यान देना है कि जैसे आपने देखा यहाँ कितने दो हैं, 1 2 3, तो आप अगर इस बात को देखेंगे ये जो 1000 है, ध्यान देना ये 1000 है जो 1000 है, अगर इस बात को हम इस टाइप का रूप लिखना चाहें तो हम कैसे लिख सकते हैं, ये आपका 2 की पावर क्या हो जाएगा, ध्यान देना सभी बच्चे नोटिस करिएगा एक बेहतरीन सी बात, क्या 2 की पावर 3 या 5 5 5, तो आप 5 की पावर 3 कह सकते हैं ना भाई। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसका आंसर आप 6 बोल रहे थे, तो आप क्या करेंगे, प्राइम नंबर पे फोकस करेंगे। तो भाई आपने देखा 2 एक प्राइम नंबर होता है, 5 भी अपने आप में एक प्राइम नंबर होता है, क्लियर है। और आपने देखा पावर कितना लगा है 3, और वहां भी 3 पावर, तो भाई 2 कितने टाइम है, 3 बार है, 3 टाइम है। आपका 5 कितने टाइम है, ये भी 3 टाइम है, तो आपका कितना हो गया भैया, 2 बार 3 5 बार ओ दो कितनी बार? तीन बार। पांच कितनी बार? तीन बार। तो टोटल कितना हो गया? छह। तो यानी आपका यहां शॉर्टकट ये बनता है कि जो इनकी पावर है, जो इनकी पावर बोले तो घात है, इन घात का टोटल कर दो, इन घात का क्या कर लो? टोटल कर लो। तो भाई आपका थ्री प्लस थ्री आपका राइट आंसर क्या बन जाएगा? सिक्स बन जाएगा। बट याद रहे कि जो इनका बेस है, जो इनका आधार है, वो एक प्राइम नंबर के रूप में होना चाहिए। किस टाइप का नंबर होना चाहिए भैया? प्राइम नंबर के रूप में होना चाहिए। जैसे यहां देखेंगे, यहां पे आपने इसका बेस कितना पाया? टू। यहां पे आपने बेस कितना मिला? थ्री। यहां पे आपको बेस कितना मिला? फाइव। क्या ये सारे बेस आपके प्राइम है, अभाज्य है? आप बोले बिल्कुल हाँ है। तो इनकी पावर को हम ऐड कर लेते हैं। ये फाइव प्लस एट, ध्यान देना, और प्लस प्लस सेवन, तो आपने जैसे इनको ऐड किया तो आपका ये आंसर क्या बन जाएगा? ट्वेंटी। क्या बन जाएगा भाई? आठ सात पंद्रह पाँच बीस, तो आपका ट्वेंटी करेक्ट आंसर होगा। इसका क्या? बीस करेक्ट आंसर होगा। क्या ये बात प्रत्येक बच्चे को समझ आ रही है भाई? बोलिए भाई। आप लोगों के लिए बहुत अच्छी एक क्लास हमने बनाई है, ठीक है ना। तो भाई आप लोग हमारे साथ मेहनत कीजिए और जहां कहीं कुछ डाउट है वो सारा डाउट हम क्लियर करने के लिए तैयार हैं। बस आपको करना क्या है भाई, आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है, ठीक है ना। चलिए भाई बढ़ते हैं आगे, आगे बढ़ते हैं और हम आपको इसी टाइप के, देखो जो मेन अब बताया था, ये जो आपका इस टाइप के क्वेश्चन है ये मोस्टली एग्जाम में ज़्यादा बनते हैं, लेकिन हमने स्टार्टिंग से आपका नेक्स्ट पेज ले लेते हैं, स्टार्टिंग से ही आपका सारा कुछ देखो कराते हैं। जैसे कराएंगे क्वेश्चन टू की पावर फिफ्टीन, थ्री की पावर फिफ्टीन, सेवन की पावर फिफ्टीन और थर्टीन की पावर फिफ्टीन, ठीक है ना। और यहां पे आपसे कह दिया जाए कुल अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए। ध्यान दीजिए, तो आप लोग बहुत अच्छी स्माइल के साथ इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं, क्योंकि वो सारी बातें हमने आपको बता रखी हैं, वो सारी जानकारी हमने आपको बता रखी है, ताकि आप बड़े आराम से इस टाइप के क्वेश्चन को बना सकते हो। ओके, चलिए भाई ध्यान दीजिएगा, आपको क्या ध्यान देना है, इनका बेस देखा जाता है। बेस आपने देखा टू प्राइम है, थ्री प्राइम है, सेवन प्राइम है, थर्टीन प्राइम है, बहुत अच्छी बात है। इनकी पावर को प्लस कर दो, जैसे प्लस करेंगे तो भाई fifteen plus fifteen plus fifteen plus fifteen four time है, तो आपका राइट आंसर क्या आया भैया? साठ आपका करेक्ट आंसर हो गया। बोलिए भाई कैसा लग रहा है, ये सब आ रहा है ना आपको, कोई डाउट?
चलिए भाई एक क्वेश्चन और लेते हैं, एक क्वेश्चन आपका और लेते हैं, और किसी भी बच्चे को डाउट नहीं रहना चाहिए। अगर आप हमारे साथ हैं तो भाई डाउट कैसा, डाउट बिल्कुल भी नहीं होगा। चलिए भाई ध्यान दीजिएगा, एक और क्वेश्चन लेते हैं। अब देखिएगा भैया, सही से देखिएगा, सेवन की पावर फिफ्टीन, ध्यान देना, मल्टीप्लाई थर्टी फाइव की पावर फिफ्टीन। चलिए भाई इसका आंसर कीजिए, चार की घात पंद्रह गुणा पैंतीस की घात पंद्रह के कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बता दो। के कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बतानी है भाई। चलिए भाई आंसर कीजिए, बात समझ पा रहे हैं सभी बच्चे तो अपना आंसर कीजिए। चलिए भाई देखो, करते हैं, लगाते हैं, बनाते हैं, ठीक है ना। चलिए क्या ध्यान देंगे आप, ध्यान देने वाले हैं ये फोर के बारे में। क्या फोर आपका प्राइम नंबर होता है, क्या थर्टी फाइव आपका प्राइम नंबर होता है? तो आप बोलेंगे ना फोर आपका प्राइम नंबर होता है ना थर्टी फाइव प्राइम नंबर होता है। क्लियर है? तो आपको इनको कैसे तोड़ना है, कैसे ब्रेक करना है, प्राइम नंबर के साथ में तोड़ना है। क्लियर है? अब आप ध्यान दो, जब फोर को आप तोड़ेंगे तो ये क्या होगा, टू इंटू टू। फोर क्या होता है, टू इंटू टू या टू की पावर टू भी कह सकते हैं। और यहाँ पे आपका पावर कितना है, फिफ्टीन है। और जब इनको आप तोड़ेंगे प्राइम नंबर में तो फाइव और इंटू आपका सेवन और पावर, क्लियर है। अब आप ये देखो, ये आपका वन, ये वन पावर, तो इसके पावर में फिफ्टीन होगा, इसके पावर में फिफ्टीन होगा, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं टू की पावर फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू की पावर फिफ्टीन और यहाँ पे आपका फाइव की पावर फिफ्टीन और मल्टीप्लाई सेवन की पावर फिफ्टीन। अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा और अरेंज कर सकते हैं इस बात को, क्योंकि पावर बेस सेम है तो पावर मल्टीप्लाई पे ऐड हो जाती है, जुड़ जाती है, तो थर्टी बन जाएगा। और ये आपका फाइव की पावर फिफ्टीन और ये सेवन की पावर फिफ्टीन। अब आप ये पुराने जैसा देख पा रहे हैं, ये आपका बेस टू प्राइम है, ये फाइव प्राइम है, सेवन प्राइम है। तो इनकी अब घात को प्लस कर देते हैं भाई, क्यों, जैसे प्लस करेंगे तो आपका ये thirty plus fifteen, forty five plus fifteen आपका क्या आंसर आएगा, ये साठ आपका राइट और करेक्ट आंसर आएगा। ये साठ आपका राइट और करेक्ट आंसर आएगा। तो भाई देखो, हमने स्टेप बाय स्टेप पूरा करके दिखाया। और कुछ होशियार टाइप के बच्चे, कुछ इंटेलिजेंट टाइप के बच्चे क्या करेंगे, वो लोग दिमाग लगाएंगे कि ये फोर है। अब फोर ऑलरेडी क्या होता है, टू की पावर टू, और इसकी होल पावर क्या है, फिफ्टीन। क्लियर है? और यहाँ पे आपको ध्यान देना, ये सीधा सीधा आपको दिख जाएगा टू की पावर थर्टी। क्लियर है? और जब इसकी बात करेंगे तो ये आपका क्या होता है, थ्री, और ये आपका क्या होता है, फाइव। तो इस थ्री की पावर भी क्या होगा, फिफ्टीन होगा, और इस फाइव की पावर भी क्या होगा, फिफ्टीन होगा। और फिर इनको प्लस कर दोगे आप लोग, ऐड करके आप आंसर क्या कर सकते हो भैया, साठ आंसर कर सकते हो। क्लियर है? बोलिए भाई, चलिए नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपसे और पूछ लेते हैं। देखो ये अब आसान लगने लगा होगा, ये चीज अब आपको बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल, इजी आपको लग रहा होगा। तो चलिए एक क्वेश्चन आपसे और पूछ लेते हैं और देखते हैं कि आपको ये बातें कितनी इजी और आसान लग रही हैं। देखिए समझिएगा। ओके, मजा आ रहा है ना भाई आप लोग? चलिए भाई देखिए क्या है, कैसा है, समझिए। एट की पावर टेन, फोर्टीन की पावर ट्वेल्व और आपका ले लेते हैं टेन की पावर एट। चलिए इसे बनाइए, बहुत ही केयरफुली आप हल करिएगा, ठीक है ना। एट की पावर टेन मल्टीप्लाई फोर्टीन की पावर ट्वेल्व मल्टीप्लाई टेन की पावर एट के टोटल प्राइम नंबर बत, प्राइम फैक्टर बताने हैं। अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बतानी है। चलिए भाई, चलिए आते हैं, समझते हैं बात को, ध्यान देते जाइएगा। यहां पे हमने देखा एट की पावर टेन, तो भाई एट आपका प्राइम है नहीं भाई, सीधा सिंपल सा फैक्ट आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भाई हमें प्राइम की बात करनी है, हमें प्राइम फैक्टर के बारे में बात करनी है भाई। प्राइम फैक्टर, ये चीज क्या है, प्राइम फैक्टर के बारे में हमें बात करनी है। ओके, चलिए यहां पे हमने देखा टू की पावर क्या हो जाएगा थ्री और इसकी होल पावर टेन। यहाँ फोर्टीन को हम तोड़ेंगे, ब्रेक करेंगे, कुछ इस टाइप से टूटेगा और यहाँ पे आपको टेन को ब्रेक करना है क्योंकि हमें प्राइम पे बनाना है, प्राइम पे कन्वर्ट करना है। ओके, चलिए भाई यहाँ पे हमने देखा टू की पावर ये क्या बन जाएगा, ये आपका बनेगा टू की पावर थर्टी, ये आपका बना टू की पावर ट्वेल्व और सेवन की पावर आपका ट्वेल्व, यहाँ बना टू की पावर एट और ये बना फाइव की पावर एट। अब आपको देखो इन टू को एक साथ कलेक्ट कर लो आप, बेस इक्वल है, पावर जुड़ेगा, जुड़ेगा तो आपका फोर्टी फाइव प्लस एट आपका क्या हो जाएगा फिफ्टी थ्री। क्लियर है। यहाँ पर आपका सेवन की पावर ट्वेल्व और ये फाइव की पावर एट, ठीक है ना। अब आपको पता है ये आपका प्राइम है, ये भी आपका प्राइम है, ये भी आपका प्राइम है, ठीक है ना। देख लेना भैया, ये आपका थर्टी प्लस फिफ्टीन फोर्टी फाइव और प्लस एट, क्लियर है, क्या बन जाएगा फिफ्टी थ्री। अब यहाँ पे आपका ये ट्वेल्व और ये आपका एट। भाई आपका जब बेस प्राइम है तो इनकी पावर को ऐड कर लेते हैं, ठीक है ना, तो उतनी बार का आपका बन जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये ट्वेंटी हो गया, ये आपका सेवेंटी थ्री राइट आंसर है। क्या आ जाएगा सेवेंटी थ्री आपका राइट आंसर है। बताएं भाई क्या किसी बच्चे को कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई समस्या अगर है तो आप जरूर बताइए हमें, बोलिए भाई।
क्या अब आप लोग इन टाइप के क्वेश्चन कर पाओगे? देखो, हमें बताना था, जानकारी देनी थी, वो सारा कुछ हमने आपको बता दिया। तो अब आपके जो प्राइम नंबर पर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, जो प्राइम फैक्टर पर आपके क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो क्या अब आप कर पाओगे? ध्यान दीजिएगा भाई, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, कल फिर आपके लिए एक नई कोई अलग टॉपिक की क्लास लेकर के आएंगे। ओके, तो भाई सभी बच्चों से एक बार फिर से वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। और जैसा कि आपको मालूम है, ये क्लास आपकी एक लाइव क्लास नहीं है, रिकॉर्डेड क्लास है। उसका रीज़न क्या है कि भाई हमने आप लोगों के लिए एक बजे से दो बजे के बीच में लाइव क्लास लेना स्टार्ट किया था, लेकिन आप लोगों की संख्या कम होने के कारण, ठीक है ना, तो भाई हमें अच्छा नहीं लग रहा था, सीधी बात। तो इससे अच्छा हम अकेले में ही आप लोगों के लिए क्लास बना ले और इसके बाद आपको देख लें, दे दें, और जिन जिन बच्चों को देखना है तो भैया देखेगा, ठीक है ना। अगर लाइव क्लास पाना है आप लोगों को तो भाई संख्या ज़्यादा होगी तो ही ले देख पाएंगे, अदरवाइज भाई आपकी संख्या आठ नौ दस पंद्रह बीस, उसमें मज़ा नहीं आने वाली है, ठीक है ना। संख्या ज़्यादा होगी तो ही हमारा हमारा कह सकते हैं एक टाइप से हमें अच्छा लगेगा, ठीक है ना। तो अगर हमें लाइव क्लास के रूप में देखना चाह रहे हैं भाई, ठीक है ना, तो भाई आपको करना क्या है, संख्या बढ़ाइए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। ओके, चलिए भाई आज के लिए इतना ही, फिर कल मिलेंगे। जय हिंद।